दोस्तों हो जाओ सावधान, आप भी हो सकते हैं इसका शिकार। अक्सर हम जो भी exchange पे अकाउंट बनाते हैं, चाहे वो Binance हो, poloniex हो, Bittrex हो, वहाँ पे हमें KYC करनी पड़ती है। KYC मतलब नो your customer, और उसके अंदर हमें अपना ड्राइविंग लाइसेंस, आधार नंबर या Passport की कॉपी और अपनी personal detail, mobile number, email ID सब देनी पड़ती है। और आपने अगर रिसेंटली देखा होगा, Facebook के साथ इतना कांड हुआ था कि उसका जो डाटा लीक हुआ था या उन्होंने बेचा था दूसरी एजेंसीज़ को, तो कितना बड़ा जो है उसके ऊपर हाइप हुआ था और कहीं ना कहीं ये हमारी पर्सनल सिक्योरिटी के साथ में खिलवाड़ है। ऐसा ही केस निकल के आया है और शायद यही एक रीज़न माना जा रहा है कल जो एकदम से मार्केट क्रैश हो गई दो सौ ढाई सौ डॉलर की। online आपके डाटा की बोली लग रही है और online बिक रहा है दो रुपये से सात रुपये में आपका जो भी ड्राइविंग लाइसेंस हो, डिटेल्स हो, पर्सनल इन्फॉर्मेशन हो, कोई भी बाय कर सकता है। तो ये मैटर है तो बहुत सीरियस। और Binance जैसे एक्सचेंजेस पे अगर आप जैसे कभी भी KYC करते होंगे, मुस्कुराता हुआ चेहरा होता है, हाथ में एक स्लिप होती है जिसपे Binance लिखा होता है और उस डेट जिस दिन आप KYC करते हो और वो अपनी सुंदर सी फोटोग्राफ जब अपलोड करते हो और वो जो है हैक हो जाए, आपका ड्राइविंग लाइसेंस आपका जो है चोरी हो जाए या मार्केट में online बिक रहा हो, तो दोस्तों बिना आपकी सहमति के अगर आपका डाटा बिक रहा है और ये बहुत बड़ा खतरे का निशान है और सवाल खड़े करता है cryptocurrency के जितने भी एक्सचेंजेस हैं वर्ल्ड वाइड। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आज हम भरने वाले हैं हुंकार और बताने वाले हैं सारे एक्सचेंजेस को कि हमारी जो भी KYC है उसको सेफ रखिए, बचा के रखिए, प्रोटेक्ट करके रखिए, क्योंकि ये जिम्मेवारी आपकी बनती है। और इसको सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मैं pankaj tanwar आपके अपने YouTube channel bitcoin expert India में आप सभी का दिल से स्वागत करता हूं। और आज हम बात करने वाले हैं कि ये क्या मैटर है, क्या केस है, इस बारे में पूरी डिटेल आपको देंगे। साथ के साथ हमें क्या करना चाहिए या क्या स्टेप हम आगे ले सकते हैं इस चीज़ को सेफ और सिक्योर करने के लिए, इस बारे में भी थोड़ा जानने और समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते और शुरू करते हैं। दोस्तों कल मार्केट क्रैश हुई थी, दो सौ ढाई सौ डॉलर, चार पाँच परसेंट bitcoin भी टूट गया था, सारी cryptocurrency टूट गई थी, लेकिन हमें कोई रीज़न नहीं मिल रहा था कि ये हुआ क्यों। तो हम जब सर्च कर रहे थे और थोड़ा सा स्टडी कर रहे थे तो हमें पता चला कि ऐसा कुछ हुआ है कि जो KYC है, जितनी बड़े-बड़े एक्सचेंजेस की हैं, वो लीक्ड हो चुकी हैं, हैक हो चुकी हैं और darknet पे online वो बिक रही हैं। और जैसे ही ये न्यूज़ फैली एकदम से मार्केट क्रैश होनी शुरू हो गई, क्योंकि कहीं ना कहीं ये हमारी पर्सनल सिक्योरिटी के साथ में खिलवाड़ है। दोस्तों पूरा मामला क्या है पहले वो आपको समझाते हैं। darknet मार्केट है ड्रेड, उस पर एक वेंडर है यानी कि सेलर है एक्सप्लॉइट डॉट करके, जो कि कोशिश कर रहा है बेचने की जो भी डाटा है cryptocurrency एक्सचेंजेस का, जिसमें Passport भी आप कह लीजिए या आपका ड्राइविंग लाइसेंस भी कह लीजिए या और डिटेल, और उसमें जो बड़े-बड़े एक्सचेंजेस हैं Bittrex, Poloniex, Binance, Bitfinex, उसका डाटा वो बेच रहा है। और डाटा भी अगर आप देखोगे सौ डॉक्यूमेंट्स के लिए, यानी कि सौ कस्टमर आप कह सकते हो, उसके लिए दस डॉलर वो चार्ज कर रहा है।
अगर इंडियन रुपी में बात करें तो पाँच सात रुपए के अंदर आपकी जो भी डिटेल्स हैं वो मार्केट में online बिक रही हैं, अगर वो आपका डाटा उसके अंदर इंक्लूड है। और अगर पच्चीस हज़ार कोई ख़रीदता है वो डॉक्यूमेंट तो मोटा मोटा हज़ार जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो एक डॉलर के पड़ते हैं। तो ये हो क्या रहा है यार, हमारी बिना कंसेंट के, बिना चीज़ों के अगर ऐसे online चीज़ें बिक रही हैं तो ये बहुत गलत है। अगर वो पोस्ट भी आपको दिखा देते हैं कि जैसे Bittrex, poloniex, Binance छः महीने पुरानी है, लेकिन इसके ऊपर जो है सारी डिटेल आपको मिल जाएंगी, कौन सा डाटा है, कौन ये बंदा है, कैसे कैसे क्या वो चार्जेस ले रहा है, क्या आ, क्या प्राइस मांग रहा है, कितना डाटा है। अब जो है सीएनएन की बात करें तो जो साइबर security एक्सपर्ट के साथ में सीएनएन ने कांटेक्ट किया और जो साइबर security एक्सपर्ट है उसने पिक्चर शेयर करी है। असली बात क्या है कि उन्होंने जो है उनसे तीन सैंपल लिए थे और वो पिक्चर शेयर करी है जिसके अंदर वो Binance का जो एक स्लिप होती है ना, आपको Binance लिखना होता है और डेट लिखनी होती है और अपने जो आईडी होती है, प्रूफ होते हैं, वो साथ के साथ इंक्लूड करके फ़ोटो खींच के वहाँ पे अपलोड करनी पड़ती है। तो सेम ही वो चीज़ जो है उसने वहाँ शेयर करी है और वही चीज़ सीएनएन ने भी वेरीफाई किया है कि वो जो है सारी चीज़ें उन्होंने देखी है और वो जो उन्हें भी जो है सही लग रही है, फेक नहीं लग रही है। अब दोस्तों जो बात है, जो सैंपल साइज़ है वो तो काफ़ी छोटा है, जो वेंडर ने दिया है, जो हैक डाटा है जो उसको वो क्लेम कर रहा है, लेकिन वो ये कह रहा है कि सारी कंट्रीज़, दुनिया भर की जितनी भी कंट्रीज़ हैं जो भी इंटरनेशनल एक्सचेंजेस पे रजिस्टर्ड करती हैं, उन सबका डाटा है। तो कहना है कि रैंडमली तो नहीं पता, लेकिन अगर हज़ार कोई डॉक्यूमेंट्स बाय करता है तो उसके अंदर अप्रॉक्सीमेटली हर कंट्रीज़ के ज़्यादातर के उसके अंदर लोगों के डॉक्यूमेंट उनको मिल जाएंगे। दोस्तों जो security एक्सपर्ट है उसने Binance से भी कम्युनिकेट करने की कोशिश की थी ईमेल के थ्रू और उन्होंने वो सारी डिटेल्स जो है शेयर की थी या पिक्चर जो भी उन्होंने ली थी वो सारी चीज़ें शेयर की थी एक्सचेंजेस के साथ में। दोस्तों जो exchange है उसके जो स्पोक पर्सन है उनसे जब ये बात की गई या उन्होंने जब बताया, जो इन्फॉर्मेशन जो ऑब्टेन की गई है उनको कोई भी अनऑथराइज एक्सेस उनके सिस्टम के अंदर नहीं मिला है जो इनसे डिटेल निकाल सके। और सीएनएन ने भी उनको रीच आउट किया, उनसे बात करने की कोशिश की Binance से क्लैरिफाई करने के लिए कि क्या सिचुएशन है, लेकिन अभी तक उनको इसके ऊपर कोई रिप्लाई नहीं आया। दोस्तों Binance जैसे exchange, जैसे कि अभी हमें रिसेंटली पता चला था क्रिप्टोपिया exchange जो है हैक हुआ था, उसका कुछ जो स्टोलन फंड था वो ट्रांसफ़र किया गया था Binance exchange पे, तो उन्होंने वो अकाउंट को फ्रीज कर दिया था ताकि ये सारी चीज़ों के लिए। तो Binance एक बहुत बड़ा और responsible exchange लगता है, लेकिन अगर वहाँ से डाटा लीक होता है और इसका कुछ कनेक्शन ये भी किया जा रहा है या बताया जा रहा है कि 700 मिलियन ईमेल एड्रेस और 21 मिलियन जो पासवर्ड चोरी हुए थे, जो कलेक्शन वन है 87 जीबी डाटा की, तो उससे कोई कनेक्शन तो नहीं है इस चीज़ का, तो ये भी क्लियर होना काफ़ी बाकी है। वेट कर रहे हैं कि बड़े बड़े एक्सचेंजेस हैं उनकी तरफ से रिप्लाई आए, अगर ऐसा कुछ हुआ है तो कहीं ना कहीं हमारी पर्सनल डिटेल के साथ में खिलवाड़ हो रहा है और इसका मिसयूज़ भी कर सकते हैं जो हैकर्स हैं या जो वो डाटा खरीदेंगे। अब वो डाटा किस लिए खरीदेंगे? वो अपने पास रखने के लिए तो नहीं खरीदेंगे, वो इस चीज़ को एक्सप्लॉइट करेंगे या दूसरी एजेंसीज़ को बेचेंगे जो कि हमें फालतू में बार-बार परेशान करेगी, या हमारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं अगर वो किसी के पास में होंगे। आप एक बात बताइए कि अगर मान लीजिए आपका Passport किसी के पास में है और तो वो मिसयूज़ हो सकता है, आपका ड्राइविंग लाइसेंस किसी के पास में है तो वो मिसयूज़ हो सकता है। जैसे कि आप अगर किसी को फ़ोटोकॉपी देते हैं और उस आपके नाम से वो कुछ ले लेता है आपकी आइडेंटिटी को यूज़ करके, तो आप क्या करोगे? और इंटरनेशनल वेबसाइट्स के ऊपर भी अगर वो अपने अकाउंट बनाता है और आपके डाटा को यूज़ करता है तो उसमें भी आप क्या कर पाओगे? तो अगर ये न्यूज़ सच निकली और हमारे डाटा का साथ में ऐसा हो रहा है कि दो चार पाँच रुपए की वैल्यू का हमारा अगर डाटा है, हमारा Passport, ड्राइविंग लाइसेंस, वो सब चीज़ और कोई उसको मिसयूज़ कर सकता है, तो उसकी जिम्मेवारी कौन लेगा? सबसे बड़ा सवाल ये हम एक्सचेंजेस से पूछ रहे हैं। और एक्सचेंजेस के लिए आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को टैग कीजिए और जितने भी एक्सचेंजेस हैं उनसे ये सवाल पूछिए कि क्या कर रहे हो आप हमारे डाटा को सिक्योर रखने के लिए। और जब तक हमें इसका जवाब नहीं मिलेगा हम सारे एक्सचेंजेस से ये सवाल पूछते रहेंगे। और आप सबसे भी रिक्वेस्ट है, हैशटैग ProtectOurKYC के नाम से ये वीडियो को टैग ज़रूर कीजिए और सवाल पूछिए कि कौन जिम्मेवारी लेगा अगर हमारे साथ में कुछ मिसहैपनिंग होती है या हमारे डाटा का मिसयूज़ होता है और हम जैसे इनोसेंट लोग उस चीज़ के अंदर फंस जाते हैं। और दोस्तों, अपनी प्राइवेसी को बचाने के लिए आप सबको ध्यान रखना है कि ज़रूरी हो तभी आप अपने डॉक्यूमेंट्स या KYC किसी भी वेबसाइट पे करें, अदरवाइज़ आप ना करें। और हाँ, कोशिश करें कि जो भी आप करें उसमें आप कम से कम अपनी पर्सनल डिटेल्स डालें ताकि आपका काम चल जाए। ऐसी न्यूज़ सुन के तो हमारा भी दिमाग हिल गया है और I am sure कि बहुत सारे लोग होंगे जो इसको अभी भुगतने वाले हैं या भुगत रहे होंगे। इस मुहिम में हमारा साथ दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, लाइक ज़रूर ठोक दीजिएगा और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि ऐसी न्यूज़ अपडेट आपको फटाफट मिलती रहे और आप हमेशा अप टू डेट रहें। दोस्तों, अभी के लिए इतना ही, आपसे विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। Thank you, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।